नमस्कार, ये वीडियो चैप्टर नंबर पंद्रह जिसका नाम प्रायिकता है, probability है, उससे संबंधित है। इसमें कुछ objective type क्वेश्चन की चर्चा की गई है। आपको पता है जो कि objective type क्वेश्चन का बहुत बड़ा योगदान होता है। कुल 16 नंबर तो objective type क्वेश्चन के आते ही हैं, बाकी के जो सत्रह से लेके बीस क्वेश्चन नंबर है, यानी टोटल बत्तीस नंबर का योगदान objective type क्वेश्चन का होता है। तो आइए देखें जो कि चैप्टर नंबर वन में किस किस तरह के objective type क्वेश्चन आता है और उसको करने का प्रयास करें। एक निश्चित घटना की प्रायिकता क्या होती है? निश्चित घटना जो होगी ही होगी, उसकी प्रायिकता क्या होती है? उसकी प्रायिकता एक होती है। ठीक है, अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। एक असंभव घटना की प्रायिकता क्या होती है? असंभव जो हो ही नहीं सकता, तो इसकी घटना की प्रायिकता जीरो होती है, इसकी प्रायिकता जीरो होती है। तो किसी घटना की प्रायिकता, किसी घटना ई की प्रायिकता होती है, आपने देखा जो कि जीरो या तो जीरो होती है इम्पॉसिबल की घटना, या एक मतलब एक अनिश्चित की घटना की प्रायिकता जीरो होती है, और जो होगी ही निश्चित होगी तो उसका, उसकी प्रायिकता एक होती है। तो प्रायिकता हमेशा जीरो से एक के बीच में होता है। आपसे पूछा जाए, ये भी आ सकता है इसमें से कौन सा सही, तो जीरो से एक के बीच में इसकी प्रायिकता होती है। और इसी को objective type का क्वेश्चन से पूछा जा सकता है। तो प्रायिकता की अधिकतम या प्रायिकता अधिक से अधिक कितनी हो सकती है? अधिक से अधिक एक हो सकती है। प्रायिकता कम से कम कितनी हो सकती है? जीरो हो सकती है। प्रायिकता, प्रायिकता किससे किसके बीच होती है? तो जीरो से एक के बीच होती है, एक के बीच होती है। तो इसी क्वेश्चन को कई तरह से पूछा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। Probability of any event plus probability of not done या not happened that event, या किसी घटना की प्रायिकता और उस घटना की प्रायिकता नहीं होने की प्रायिकता, यानी उसका कुल जोड़ कितना होता है। ये इसी को देखिए कई तरह से, यह है किसी घटना की प्रायिकता, तो ये किसी घटना की प्रायिकता और ये किसी घटना की प्रायिकता उस घटना के न घटने की प्रायिकता पी ई डैश होती है। तो इस दोनों का जोड़ जो होता है, मान लीजिए जो इसको 0.5 लिखे तो ये एक में से घटा देंगे 0.5, तो ये हो जाएगा 0.5। यानी क्या समझे, इस और इसका जोड़ हमेशा एक होगा। तो यही पूछ सकता है, ऐसे ही सवाल आते हैं, पी ई यानी उस घटना की प्रायिकता प्लस उस घटना की प्रायिकता नहीं होने की प्रायिकता, इसको डैश के रूप में या ऐसे भी लिखा जाता है या ऐसे लिखा जाता है, बराबर में ये एक होती है। तो हमेशा प्रायिकता की जो दोनों का जोड़ होता है वो एक आता है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं।
अब which of following is not a probability of an event, इसमें से कौन सी घटना किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है। तो अभी हमने डिस्कस किया है जो कि प्रायिकता की वैल्यू कभी भी एक से अधिक नहीं होता है। तो या जीरो है, जीरो हो सकता है, एक भी हो सकता है, जीरो पॉइंट सिक्स फाइव भी हो सकता है, ये नहीं हो सकता। इसी तरह फ्रैक्शन में भी दे दे, जैसे चार बटे तीन, तो ये एक से, इसका मतलब है एक से ज़्यादा है, ये भी नहीं हो सकता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं मैथमेटिक्स में एम की प्रायिकता, या इसी तरह कोई वर्ड दे दे इंग्लिश अल्फाबेट में वॉवेल आने की प्रायिकता, तो देखिए इसमें ही लेकर के चलते हैं। मैथमेटिक्स में कुल कितने आ, लेटर है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, तो कुल टोटल आउटकम जो होता है उसको नीचे लिखते हैं। और एम कितनी बार आ रहा है, एक और दो बार आ रहा है, ठीक है, तो दो ऊपर में आ गया, दो बटे ग्यारह। इसी तरह आपसे पूछा जा सकता है जो कि इंग्लिश अल्फाबेट में वॉवेल आने की प्रायिकता, तो वॉवेल कितने, इंग्लिश अल्फाबेट में कितने अक्षर होते हैं इंग्लिश अल्फाबेट, और इवन कितना है, सॉरी वॉवेल कितना है, तो पाँच है। तो आ, ये इसकी प्रायिकता होती है। एक चीज ध्यान देने की बात है, हमारे बच्चे क्या करते हैं, हमेशा ये बड़ी संख्या को
There's no internet.
तरह से
There's no internet connection at the moment.
अभी बताया जो कि प्रायिकता की वैल्यू हमेशा एक से कम होती है, यानी ये एक से अधिक है तो ये ऐसी वाला गलती मत करें, हमेशा बड़ी संख्या को नीचे रखें। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। यदि किसी घटना की प्रायिकता 0.07 है तो उस घटना के नहीं घटने की प्रायिकता क्या होगी। तो अभी आपको बताया जो कि ये देखिए पीई दिया हुआ है, एक है, ठीक है।
जैसे किसी सामान्य वर्ष में बावन रविवार आने की प्रायिकता, तो इस तरह के बावन रविवार या बावन सोमवार कुछ भी दिन दे सकता है। तो एक बार हम यदि दिनों की गणना देख लीजिए कि कितना होता है। जनरली जो बावन को सात से जो होता है गुणा करेंगे, हफ्ते में सात दिन होता है, तो ये तीन सौ चौंसठ दिन होता है। तो यानी बावन तो सब होगा ही, हंड्रेड परसेंट बावन जो होगा, बावन दिन कोई भी हो, संडे मंडे ट्यूसडे कुछ भी कुछ दे, बावन रविवार या बावन सोमवार आने की प्रायिकता, तो बावन हफ्ते तो होता ही होता है। समझ में समझिए जो कि ताश में कितने पत्ते होते हैं, बावन पत्ते, तो ये भी एक दूसरे से निर्भर है, उतने ही हफ्ते भी होते हैं साल में, तो बावन हफ्ते होते हैं। तो ये बावन हफ्ते आने के, यानी बावन रविवार या बावन दिन तो आएगा ही आएगा, हंड्रेड परसेंट संभावना है, तो ये निश्चित है। तो इसकी प्रायिकता, निश्चित की प्रायिकता कितनी होती है, एक होती है। इसी तरह अब पूछा जाता है किसी सामान्य वर्ष में तिरपन सोमवार यानी तिरपन वहां दिन जो होगा आने की संभावना जनरल ईयर में, यानी सामान्य वर्ष में, नॉर्मल ईयर, दो तरह के वर्ष होते हैं, लीप ईयर और सामान्य ईयर, जिसमें इसमें अब आपने देखा जो कि बावन हफ्ते तो हो, बावन हफ्ते होते या, यानी बावन को सात से गुना करेंगे तो यह होगा तीन सौ चौंसठ। तो एक्स्ट्रा कितने हो गए, एक्स्ट्रा एक दिन बचा, तो एक और हफ्ते में कितने दिन होते हैं, सात, तो एक बट्टे सात। ये ध्यान रखें, किसी भी दिन की जो प्रायिकता पूछेगा, तिरपन सोमवार या तिरपन मंगलवार, तो उसकी प्रायिकता पूछेगा, तो ये आप देखें जो कि जनरल ईयर में, जनरल ईयर यानी नॉर्मल वर्ष में, सामान्य वर्ष में एक बट्टे सात होता है। अब किसी सामान्य वर्ष या लीप वर्ष में चौवन मंगलवार आने की प्रायिकता, चौवन तो होगा ही नहीं क्योंकि एक ही दिन एक्स्ट्रा बचता है, तो तिरपन तो हो सकता है, चौवन तो होगा ही नहीं, तो ये जीरो होता है, इसकी संभावना जीरो होता है। ठीक है, अब इसी में तिरपन किसी लीप वर्ष में तिरपन बुधवार यानी तिरपन दिन लीप वर्ष में, लीप वर्ष न दे करके यहाँ पे आपको दे देगा जो कि दो हज़ार बीस, इस तरह से कोई वर्ष भी दे सकता है। तो ये देखिए लीप वर्ष है कि नहीं है, इसको देखने के लिए यदि चार से डिवाइड करना होता है, चार से डिवाइड करके यदि शेषफल जीरो बचे तो वो लीप वर्ष होता है, या उसके बाद शेषफल कुछ भी बचे तो लीप वर्ष नहीं होता है। तो यदि तिरपन बुधवार वो कह रहा लीप वर्ष में, तो आपने देखा जो कि हमने जब तीन सौ पैंसठ बावन को सात से गुना किया था तो तीन सौ चौंसठ आया था।
तो तिरपन कह रहा है तो और लीप वर्ष में कुल कितने दिन होते हैं? तीन सौ छियासठ दिन, तो दो दिन एक्स्ट्रा हो गया। तो कोई दो जो होगा, कोई दो जो है तिरपन दिन होगा, कोई दो दिन तिरपन बार आ सकता है, तो एक्स्ट्रा कितना है? दो है, तो एक्स्ट्रा दो है और दिनों की संख्या क्या है? सात, तो दो बटे सात हो सकता है, होता है तिरपन दिन, जो कहता है तिरपन बुधवार या तिरपन मंगलवार या तिरपन रविवार, वो लीप वर्ष में आने की प्रायिकता, लीप वर्ष में आने की प्रायिकता दो बटे सात और जनरल में हमने देखा एक बटे सात, ये ध्यान रखें, ठीक है। इस तरह से इस वर्ष से भी पूछ सकता है, तो दे दे जो कि probability of 53 Wednesday in 2024, तो 2024 देखे जो कि लीप वर्ष है कि नहीं, फिर उससे आप बनाएँ। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अब आता है सवाल जैसे probability of an event be 33% then probability of not happened that event भी, यदि किसी घटना की प्रायिकता तैंतीस परसेंट परसेंट में, तो हंड्रेड परसेंट ज्यादा से ज्यादा कितने परसेंट हो सकता है probability परसेंट में यदि पूछे तो हंड्रेड परसेंट, क्योंकि हंड्रेड अपॉन में परसेंट का मतलब हंड्रेड होता है, तो ये करेंगे तो इसका भी वैल्यू एक होता है। तो परसेंट में पूछे तो तैंतीस परसेंट उसकी घटना की प्रायिकता होगी, तो उस घटना न होने की प्रायिकता सौ में से घटा ले तैंतीस को, जितना होगा उसको परसेंटेज में कर ले, तो यानी सिक्सटी सेवन परसेंट हो गया। तो इस तरह के भी सवाल पूछे जाते हैं। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अब आता है तीन सिक्के को एक साथ उछाला जाता है तो कम से कम दो चिताने की प्रायिकता। तो तीन सिक्के, अब देखिए इस तरह के सवाल आते हैं तो बच्चे तीन सिक्के को समझ नहीं पाते। अब सिक्के में कितना आउटकम होता है, पहले कुल कितने होंगे एक बार देखें, और इसको तो मैं आ, अभी बता रहा हूँ, जैसे तीन सिक्के हैं तो एक सिक्के में कितने आउटकम होते हैं, दो आउटकम हेड या टेल, तो दो, और तीन सिक्के हैं तो दो का पावर तीन, यानी कुल जो आउटकम होगा दो का पावर तीन यानी आठ होगा। अब इसके लिए भी मैं बताया था यदि तीन सिक्के हो तो पहले एक सिक्के से शुरुआत करें और लिखते जाएं, जैसे एच है और टी, एक सिक्के दो बार है, तो इसको अब ये, ये एक सिक्के के लिए, दूसरी बार में इसको हम डबल कर देंगे, एच एच दो दो बार लिखे, टी और टी। अब एच टी एच टी सब में लगा दे, तो ये दो सिक्के के लिए एच टी एच टी। अब तीन सिक्के के लिए कह रहा है तो इसको फिर हम सबको पहले डबल लिखेंगे, इसको डबल लिखेंगे तो ये हो जाएगा एच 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 एच, दो बार लिखे, H T H T H T H T, फिर T T H T H T H T H, फिर T T T T यहाँ पे लिख लेते हैं टी टी और टी टी। ये कुल हो गया एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। अब एच टी एच टी सब में लगा है, H T H T H T H T, ये बना ले। अब इसको बनाने के बाद आपसे पूछ रहा है जो कि probability of getting two head, दो चित, दो हेड किसमें आ रहा है, तो देखिए दो हेड किसमें आ रहा है, ये वाला लाइन है तो कुल तो आठ हो गया। अब इसमें हम यदि दो हेड वाला निशान लगाते हैं तो ये दो हेड इसमें आ रहा है, दो हेड इसमें आ रहा है और दो हेड इसमें आ रहा है, तो ये हो गया तीन, तीन बटे आठ। इस तरह से यदि आप बना लेते हैं, पहले एक लिखे, फिर एक सिक्के का आउटकम लिखे, फिर इसको दो बार लिखे, इसको दो बार लिखे, सबको दो दो बार लिखे, फिर सबको दो दो बार लिखे। यदि अगला भी कहते तो इस तरह से लिखे, तो इस तरह से पहले बना ले फिर आंसर दे। ठीक है बच्चों, अब एक पासे को फेंका जाता है तो कम से कम तीन आने की प्रायिकता क्या होगी। अब कम से कम दिया हुआ है या ज्यादा से ज्यादा, तो एक पासे को फेंका गया, one dice toss randomly, then what will be the probability of getting at least three. तो क्या क्या हो सकता है, जब डाइस को फेंकेंगे, पासे को फेंकेंगे तो एक आता है, दो आता है, तीन आता है, चार आता है, पाँच आता है और छः आता है। तो कम से कम तीन आने की प्रायिकता, तो कम से कम तीन यानी तीन या तीन से कम, ज्यादा से ज्यादा बात करें तो उससे आगे की ओर लेंगे तो कम से कम तीन कितने होंगे, तीन बटे छः। तो ये भी लिख दे और इसको हम स्मॉलेस्ट फॉर्म में लिख दें तो भी सही है। ये आप यही लिखने की कोशिश कीजिए, ये इसमें भी नंबर मिलेंगे। कई बच्चे उसको डिवाइड नहीं कर पाते ठीक से, तो प्रॉब्लम आ सकती है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। ताश के बावन पत्तों में लाल इक्का आने की प्रायिकता, तो ताश में आपको पता है जो कि लाल कलर दो होते हैं, कुल बावन पत्ते होते तो नीचे तो बावन आएगा, और लाल में दो ला एक जो होता है लाल पान, जिसको हम इंग्लिश में हार्ट और हिंदी में पान कहते हैं, और दूसरा डायमंड होता है जिसको इंग्लिश में डायमंड और हिंदी में हम ईंट कहते हैं। तो दो लाल के होते तो दो बट्टे बावन, तो ये होता है। एक और सवाल आता है बच्चों, आपसे कहा जाता है एक से सौ के बीच, एक से एक से सौ के बीच, सौ के बीच, अब पांच की से मल्टीपल की प्रायिकता, तो यहाँ पे देखिए एक से सौ के बीच कहा जाता है, तो यानी और या दूसरा लिखा होता है एक से सौ तक, एक से सौ तक, तो दोनों में डिफरेंस क्या है एक से सौ के बीच? तो इसमें देखिए जो जैसे एक से सौ वाले में एक भी कट जाएगा और सौ भी कट जाएगा। यदि आपसे कहा जाता है एक से दस के बीच, तो क्या लिखेंगे? एक से लेके दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस लिखेंगे। यदि इसके बीच एक से दस के बीच कहा जाता है तो ये दस लिखे, तो बीच में क्या है? तो इसमें ये भी कट जाएगा और ये भी कट जाएगा और ये होगा, यानी कुल आठ होगा। इसी तरह एक से सौ के बीच कुल कितने हो जाएंगे? अट्ठानवे हो जाएंगे। अब जो जिसकी प्रायिकता कहती है वो निकाल ले। और ये जो होगा सौ तक, ये एक भी काउंट है और सौ भी काउंट है, तो नीचे टोटल सौ होगा। ठीक है, ये ध्यान रखें। ठीक है बच्चों, अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।